kabul airport के बाहर आत्मघाती हमलों के बाद अमेरिकी ने जवाबी कार्रवाई करते हुए आईएस के ठिकानों पर हवाई हमला किया। अमेरिका ने अफगानिस्तान के नांगरहार प्रांत में आतंकियों के ठिकानों पर ड्रोन से हमला किया है। इस हमले में एक साजिशकर्ता ढेर हो गया। मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इस हमले में kabul airport पर धमाकों का मास्टरमाइंड मारा जा चुका है। वहीं अमेरिका ने अपने नागरिकों से कहा कि वे kabul airport से तुरंत हट जाएं। kabul airport के बाहर धमाकों में 170 लोगों की मौत। बता दें कि 26 अगस्त को kabul airport के बाहर आतंकी संगठन आईएस ने दो फिदायीन हमले किए थे। धमाकों में 170 लोगों की मौत हो गई थी। इन हमलों में 13 अमेरिकी सैनिक और दो ब्रिटिश नागरिक भी मारे गए थे। वहीं बारह से ज़्यादा लोग घायल हुए थे। घायलों का अलग अलग अस्पताल में इलाज जारी है। घटना के बाद राष्ट्रपति बाइडेन ने कहा था कि समय आने पर आतंकियों को अमेरिका करारा जवाब देगा। अमेरिका इसे माफ़ नहीं करेगा, बल्कि उसे सजा देगा। हवाई हमले के बाद अमेरिका बोला, लक्ष्य को मार गिराया। आतंकी संगठन आईएसके पर जवाबी कार्रवाई के बाद यूएस सेंट्रल कमांड ने बयान जारी कर कहा कि हमने लक्ष्य को मार गिराया है, इससे किसी आम नागरिकों का नुकसान नहीं हुआ है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।